आज मैं आप लोगों के साथ hyderabadi Paneer की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनकर के तैयार होता है और साथ ही पराठे के साथ खाएं तो इसका मज़ा लाजवाब हो जाता है। ज़रूर आप लोग ट्राई करें, फीडबैक ज़रूर शेयर कीजिएगा। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। तो इस रेसिपी को तैयार करने में सबसे पहले हमने यहाँ पर सौ ग्राम दही में एक छोटी चम्मच भरकर कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया का पाउडर, एक छोटी चम्मच भुने हुए ज़ीरे का पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी का पाउडर और एक चौथाई छोटी चम्मच काली मिर्च का पाउडर को हमने ऐड कर दिया। अब इन सारे ड्राई मसालों को दही के साथ हम बहुत अच्छे से फेंट लेंगे और अब इन मसालों को जो हमने दही में फेंटा है इसे हम साइड कर देंगे और इसका इस्तेमाल हम आगे करेंगे। अब एक हैवी बॉटम कढ़ाई को चूल्हे पर चढ़ाई, इसमें करीब तीन बड़े चम्मच वेजिटेबल ऑयल को हमने ऐड कर दिया और अब इस ऑयल में करीब दो सौ ग्राम पनीर को इस तरीके से टुकड़ों में कट कर दिया था और इसे हम फ्राई कर लेंगे। मीडियम टू हाई फ्लेम पर पनीर को उलट पुलट करते हुए हमें बिल्कुल सब तरफ से गोल्डन स्पॉट आने तक हमने पनीर को फ्राई कर लेना है। फ्लेम हाई रखेंगे, हाई फ्लेम पर पनीर बहुत अच्छे से फ्राई हो जाती है। फ्लेम अगर लो रहेगा तो पनीर से पानी छोड़ देगा और ये क्रिस्पी फ्राई नहीं हो पाएगा। तो मीडियम टू हाई फ्लेम पर हमने यूं ही उलट पुलट करते हुए सब तरफ से बिल्कुल गोल्डन स्पॉट आने तक हमने पनीर को फ्राई कर लिया था और फिर इसे हम ऑयल से सेपरेट कर लेंगे। देख सकते हैं पनीर बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है सब तरफ से। तो एक बाउल में हमने इसे निकाल लेना है। तो सारे पनीर के पीसेस को हमने ऑयल से सेपरेट करते हुए एक बाउल में निकाल लिया और अब इस पनीर में हम गर्म पानी को ऐड कर देंगे। गर्म पानी के साथ थोड़ी सी नमक भी हम ऐड कर देंगे, जिससे कि गर्म पानी में जब हम पानी इस तरीके से सोख करके पनीर को छोड़ देते हैं तो पनीर हमारा बिल्कुल सॉफ्ट बना रहता है। इतना पानी ऐड करें कि पनीर अच्छे से इसमें डिप हो जाए। अब जिस ऑयल में हमने पनीर को फ्राई किया था उसमें से करीब दो टेबल स्पून ऑयल को हम निकाल लेंगे और इस जो बाकी बचे हुए जो ऑयल है इसमें हम करीब एक बड़े साइज़ के प्याज को छः टुकड़ों में काट कर हमने इसमें ऐड कर दिया है। अब इस प्याज को इसी तरीके से चलाते हुए हल्का सौटे कर लेंगे। जैसे ही प्याज में थोड़ी सी स्पॉट लग जाए, स्पॉट दिखने लग जाए, बर्निंग स्पॉट, then हम इसमें ऐड कर देंगे करीब आठ से दस कलियां लहसुन की, एक इंच का टुकड़ा अदरक का दो तीन टुकड़ों में कर दिया है और करीब तीन हरी मिर्च को मैंने दो दो टुकड़ों में कट के ऐड कर दिया है। इन्हें भी यूं ही चलाते हुए मीडियम टू हाई फ्लेम पर हल्का सौटे कर लेना है और जैसे ही इन सारी सब्जियों में स्पॉट्स दिखने लग जाएं, थोड़ा सा कलर चेंज होने लग जाए, then हम इसे ऑयल से सेपरेट कर लेंगे। और इस तरीके से जब हम फ्राई करके इसका पीसते हैं, पेस्ट तैयार करते हैं, ग्रेवी का टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो देख सकते हैं इन सारी सब्जियों में स्पॉट्स दिखने लग गए हैं। अब इन सारी सब्जियों को हम एक मिक्सर जार में शिफ्ट कर देंगे। साथ ही इसमें ऐड करेंगे एक मुट्ठी हरा धनिया, एक मुट्ठी पुदीने के पत्ते हम इसमें ऐड कर देंगे और साथ ही थोड़ी से पानी की हेल्प से इसका हम एक स्मूथ सा ग्रीन पेस्ट तैयार कर लेंगे।
तो ये हमारा ग्रीन पेस्ट ग्रेवी के लिए बिल्कुल रेडी हो चुका है फ्रेंड्स। अब जो दो चम्मच ऑयल हमने निकाला था उसे हम वापस से कढ़ाई में डाल देंगे और जब ये अच्छे से गर्म हो जाए then कुछ खड़े मसाले जैसे आधी छोटी चम्मच ज़ीरा, दो सूखी वाली लाल मिर्च, एक तेज़पात, दो छोटी इलायची, दो लौंग, दो टुकड़े दालचीनी के और आठ से दस काले मिर्च इसमें ऐड कर देंगे। और जब ये अच्छे से कड़क जाएं then हम इसमें ऐड कर देंगे अपना ग्रीन पेस्ट। जार में थोड़े से पानी के हेल्प से अच्छे से इसे पोंछ लेंगे और फिर इसे अच्छे से हमने ऑयल के साथ मिक्स कर लेना है। खड़े मसालों के साथ अब इसे ढक के हम इसे करीब पाँच से छः मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देंगे। और पाँच से छः मिनट तक जब ये पक जाए मीडियम टू लो फ्लेम पर, then हमने इसके कवर को हटाया था तो देख सकते हैं कि इसके ऑयल जो है बिल्कुल ऊपर की सरफेस पर आ चुके हैं। अब कवर को हटा के हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और यूं ही चलाते हुए हम इसे अच्छे से भून भी लेंगे। तो करीब तीन से चार मिनट तक मीडियम फ्लेम पर यूं ही चलाते हुए हमने इसकी अच्छे से भुनाई कर ली थी। और अब हम इसमें ऐड कर देंगे दही के साथ जो मसाले हमने फेंट के रखा था उसे। कटोरी में अगेन थोड़े से पानी डाल के इसके मसाले को अच्छे से हमने निकाल लेना है। और जब ये मसाले हम ऐड करें उस वक्त फ्लेम को हम बिल्कुल लो कर देंगे। लो फ्लेम पर दही वाले मसाले को हम इसमें ऐड करके अगेन हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे मिक्स करते हुए डेढ़ से दो मिनट के लिए इन्हें अच्छे से हमने भुनाई भी करते चले जानी है। और ये देख सकते हैं कि लो फ्लेम पर हमने इन्हें अच्छे से मिक्स कर दिया। लो फ्लेम पर जब ये अच्छे से मिक्स हो गए हैं then हमने अगेन इन्हें कवर कर दिया और फिर से हम इसे करीब चार से पाँच मिनट के लिए बिल्कुल मीडियम टू लो फ्लेम पर हम पकने देंगे, ताकि जो भी ड्राई मसाले हमने ऐड किया था वो सब अच्छे से मिक्स भी हो जाए और उनका कच्चापन भी ख़त्म हो जाए। तो इतनी देर जब हमने पकाया था तो बहुत अच्छे से देख सकते हैं कि सारे मसाले अच्छे से मिक्स होकर के पक चुके हैं, सबका कच्चापन भी ख़त्म हो चुका है, बहुत खुशबू भी इसमें से आने लग गई थी। और अब ऑयल जो है बिल्कुल देख सकते हैं कि ऊपर के सरफेस पर आने लग गया है। और इसी तरीके से हम चलाते हुए इनकी फिर से भुनाई कर लेंगे। और करीब हमने अगेन तीन से चार मिनट तक मीडियम टू लो फ्लेम पर यूँ ही चलाते हुए इनकी भून लिया था। सारे जो एक्स्ट्रा वाटर थे सब बिल्कुल रिड्यूस हो चुके हैं, मसाले की भुनाई बहुत अच्छे से हो चुकी है। सारे ऑयल साइड में देख सकते हैं बिल्कुल सरफेस आउट होने लगे हैं। अब इस पॉइंट पर आधी छोटी चम्मच गरम मसाले का पाउडर और एक छोटी चम्मच हमने कसूरी मेथी का पाउडर ऐड किया था। साथ में टेस्ट के मुताबिक नमक ऐड कर दें, मैंने एक छोटी चम्मच ऐड की थी। इन सारे ड्राई मसालों को हमने अच्छे से मिक्स कर दिया, मसालों की बहुत अच्छे से भुनाई भी हो चुकी। अब इस पॉइंट पर हम पानी ऐड कर देंगे। तो मैंने आधा ग्लास पानी ऐड किया था और अब हम ग्रेवी की कंसिस्टेंसी को एडजस्ट कर लेंगे। जितना भी ग्रेवी आपको रखना है उसके मुताबिक पानी ऐड करें। पानी ऐड करके हमने इसमें अच्छे से मिक्स कर दिया। अच्छे से जब इसमें उबाल आने लग गई then मैंने दो बड़े चम्मच दूध के ऊपर जमी हुई जो मलाई होती है उसे निकाल कर फेंट कर इसमें ऐड कर दी हूँ। आप चाहें तो इस पॉइंट पर क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अमूल का फ्रेश क्रीम आप इसमें ऐड कर दें दो टेबल स्पून। और अब इन्हें अच्छे से हमने मिक्स कर दिया। जब ये भी अच्छे से मिक्स हो गया then जो हमने फ्राई करके और पानी में सोक करके पनीर के पीसेस को रखा था हम इसमें ऐड कर देंगे। इसके साथ ही हमने यहाँ पे ऐड कर देना है बारीक कटा हुआ हरा धनिया।
अब जब ये इन सारी चीज़ों को हमने ऐड कर दिया, उसके बाद हम इसे कवर करके इसे करीब दो से तीन मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर पकने देंगे, ताकि पनीर जो है ग्रेवी के साथ अच्छे से पक जाए, बिल्कुल उनका टेस्ट फ्लेवर बिल्कुल पनीर में समा जाए ग्रेवी का। और इस तरीके से ये हमारी hyderabadi Paneer ki sabji बिल्कुल बनकर फ्रेंड्स रेडी हो चुकी है। बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनी थी, देखने में जितना ज़्यादा ये लाजवाब लग रहा है, खाने में इससे कहीं ज़्यादा मज़ेदार और टेस्टी बना था। गर्मा गर्म पराठे के साथ मैंने इसे सर्व किया था। आप चाहें तो राइस के साथ भी इसे सर्व करें, पूरी पराठा जिसके साथ आपको पसंद हो आप उसके साथ खाएं, बहुत मज़े की लगती है। तो बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है, ज़रूर आप लोग इसे ट्राई करें और अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करें। बहुत ही सिंपल सी रेसिपी है फ्रेंड्स, बहुत मज़ेदार बनकर तैयार होती है। वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चाहे तो फैमिली फ्रेंड्स ग्रुप्स में वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं। आखिर में दिल साफ रखें, ज़बान पाक रखें, अपना और अपने का ख्याल रखें। कोई अपना है तो उसका साथ धोखेबाजी चालबाजी बिल्कुल नहीं करें। और मेरी इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए बहुत बहुत thanks.